तेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेतेते तो हमारे पिताजी ने निर्णे लिया कि हम कुछ समय तक कल्याणी राजी में रहेंगे तो उसमाई हमारी आयू एक वर्षकी होगी तो हम केवल अपने माता के दुखद पर निर्भर थे अब सबागे देखे हमारा उस समय कल्यानी राज्जी के नारायन कृष्ण की आयू भी एक वर्ष की थी तो एक पूरे सब्ता तक जब तक हमारी माता का स्वास्त ठीक नहीं हुआ तब तक हमने और नारायन कृष्णा ने एक ही मा का दुख दुपान किया आरटाथ नारायन कृष्णा की मा लानित दुरगावति देवी का वह! एक ही मा का दुख दुपान किया हम दोनों ने तो हम दोनों बन गए दुखत्वाता ऐसी खल्यान कारी हिपा कारी देवी की जय हो जय हो जय होиру जय हो! वैसे भाता आप जैदी विजयनेगर आने की सूचना दी होती तो हम नगर के भाहर जाकर आपकी प्रतिक्षा करते हैं कृष्णदेव हमने सूचना बिजवाई थी प्रतीत होता है दुरबलता के कारण हमारा दूथ आप तक पहुच नहीं पाया इडते भाता क्रिश्णदेव मैं विजयनेगर विशेश उद्देश्य से आया ह७ आकर विशेश उद्देश्य हमारा विशेश उद्देश्य पाईए हम आपके सटिक पूनर करने हैं तो क्या साहीता कर सकते हैं आपकी ए भाता कि ऐसे अचीशनदेव 본ai यही बात हमने अपने पिलताशी को समझाने की चरिष्टा की तो वो तो क्रोधित हो गए हम भाता आपको चिंतित होने की कोई आवश्यक्ता नहीं है अब आप जिनेगर राज्य में हम दुग दुप्राता है आप में और हम में कोई इंतर नहीं है बताईए हम आपकी साहता कैसे कर सकते हैं वचन देते हो कृष्ण दे ऐसा क्या मागने वाली है यह वचन देते हैं आप पासमें बताईए आपको किस दिश्यक्ता है हमारे राज्य से आपको वो प्राप्त हो जाएगी है यह महराज किसे आशन को क्यूं देख रहे हमारे आपको यह देख राज्यक्ता है कहीं नाराण कृष्ण आपको ही न मांग ले और आपको मांग कर दाओं पे ना लगा दें जी चुक गड़ा रामा ये तो दिवालिया है शीगर कुछ कर महाराज ने इसे वचन दिया है कहिए महाराज से विजय अगर राज न मांग बैठे तुझे तो ग्यात है महाराज वचन पूर्थी करने के लिए अपने नेत्र तक देने के लिए तयार हो गए थे अरे ये तपस्या रज सादू महाराज कौन है श्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष धीरे बोलो कहीं इनकी तपस्या भंगो गई तो ख्रोध में आके शिराब दे देंगे महराज महराज प्रतीत होता है महराज नारायन कृष्ण स्वैम अपने मुख से कुछ भी कहने में संकोच कर रहे है यदि आप आग्या दें तो क्या मैं यह आपको बता सकता हूँ कि आपको इन्हें क्या प्रदान करना चाहिए नारायन कृष्ण नारायन कृष्ण नारायन कृष्ण यह पंडित रामकृष्ण अश्ट दिगज हमारे विशेष सलाकार है अति बुद्धिशाली बुद्धिमान चतुर बस कीजी महराज बस कीजी कित्ती प्रश्ण सा करेंगे आप और हमारे मित्र समान पंडितराम कृष्णा प्रणाम महाराज नारायन कृष्ण जी प्रणाम आपके संबन में तो हमने बहुत को सुना है पंडितराम कृष्णा हमारे राज्य में तो आपकी मिसाले भी जैती है धन्यवाइद पंडितराम कृष्णा आप इतने बुद्धिभान है तो हम चाहते हैं कि आप बताइए कि हम अपने दुख दुख ठाता को क्या पतान कर सकते हैं भाराज, सरुप्रथम तो रहने के लिए सुख सुविधा संपन एक भवन उचित कहने पंडित रामक निशना दिया सुखी जीवन यापन करने के लिए परियाप्त धन उचित कहने पंडित रामक निशना वो भी दिया सेवा करने के लिए सेवक सेविकाए उचित कहने पंडित रामक निशना वो भी दिया पंडित रामकृष्णा आप एक और वस्तू का उल्ले करना तो भूली गए निकल जाओ गुंटकू यहां तुवारा कोई अस्थान नहीं है जिस तरब पूंक के पाउं पालने में दिखते हैं वैसे ही मैंने तुझे देखा है आप मेरे प्रिये भ्राता गुंटकू से इस प्रकार क्रोध में क्यों बात कर रहे हैं अम्रावती आपको ग्यात नहीं है, आपके प्रिय भ्राटा को गाउं के पंचायत ने बैशकार किया है यह महा आलसी है, दोगों को मुर्क बनाने के सिवाए इसके पास कोई कारे नहीं है जी-जाजी, आप समझते नहीं है, आपको पता नहीं है कि संसार की सारी महान खोजे, आलसी व्यक्तियों नहीं की है हाँ अब आपको मुझे बताये, अगर पैदल चलने में इंसान को आननप्राफ्थ होता पो गों इक्छुचता, कि सौभानी करने ड़े अष्वका प्रयोग भी किया जा सकता है अष्वका प्रयोग आए छोड़िए छोड़िये छोड़िए आए छोड़िए क्रिश्णदेव हमें सुख सुविदा संपन भवन सेवक सेविकाएं जीवन यापन के लिए पर्याप धन के लावा पंडित रामा क्रिश्णा जैसे सलाकार की भी आवशक्ता है क्या किरिपिया वचन अनुसार हमें पंडित रामा क्रिश्णा जैसे सलाकार प्रधान करके रतग्य कीजे महाराजी ऐसार है लेचां लेजाओ लेजु कुलयाओ इसको स्कुम्हकं छुलिए सुख संपति तो आनी-जानी या नहांन कृष्णा हमें आपको यह समझाना पड़ेगा कि दान में मांगी वस्तों से अधिक मोल होता है उन वस्तों के लायक स्वैम को बनाना और ये बात पंडित रामक्रिष नहीं आप गौफनी पुत्ति से समझा पाएंगे अपके समान कोई व्यक्ति या आपका कोई भाई या आपका कोई दुग्द्ब्राता भी रहे तो वो भी उप्युप्त है हम तो वचन भी दे चुके हैं ना नहीं कर सकते हैं हमें चिंतित होने की क्या वशकता है पंडित रामक्रिष्टना अवश्य को इनकोई उपाय निकाल देंगे इस समस्य का निवारन वही कर देंगे माराज अग्यादीदी जी अग्यादीजी दीजी ना माराज अग्यादीजी इस सोच में पढ़ गया कृष्ण देव आपने वचन दिया है और हम अपना वचा नवश्य पूर्ण करेंगे यह कारी होई हम पंडित रामक्रिष्ण को सौंपते हैं पंडित रामक्रिष्ण आपको उनी की भांती एक विशेश सलाका ढून कर देंगे प्राता और पंडित रामक्रिष्ण नारान क्रिष्ण की गतना अनुसार यदि आपका कोई भाय हो या दुग्ध प्राता हो तो भी क्रिष्ण देव अगर पंडित रामक्रिष्ण असफल हो गए तो यदि पंडित रामक्रिष्ण इस कारे में असफल हुए तो हम आपको पंडित रामक्रिष्ण ही सौन देंगे बहुत अच्छा फोगा अगर ऐसा हो गया तो मामंद्री जी महराच हमारे दुग्ध प्राता को हमारे वचन अनुसार बाकी की सभी वस्तुएं प्रदांग की जाए जो अग्या महराच आज की सभा यहीं समाप्त करते हैं महराच कृष्ण देव राएकी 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 आईये महराच कोत्वाल महोदे, जी मंत्रिवर, चलिए तुर्थ प्राता पंडित रामक्रिष्णा का फुजे नगर में समय पूरुम हुआ, इश्वर करें, पंडित रामक्रिष्णा को कोई तुर्थ प्राता ना मिलें पंडित रामक्रिष्णा आपको उनी की भांती एक विशेश सलाका ठून कर देंगे यदि पंडित रामक्रिष्णा इस कार्य में असफल हुए, तो हम आपको पंडित रामक्रिष्णा ही सौन देंगे रामा, अब क्या करेगा? महराज का आदेश है, तुझे अपने जिसा गुणिवित्पी खोच कर लाना है हो सकता है, तीरा कोई दुख दुख बराता हो मेरी बात मान, अम्मा से पूछ इस संदर में वो तेरी सहायता कर सकती है उचित कह रहा है, बंदू महराज, आपने भोज़ें रहें नहीं किया? हमें भूक नहीं है महराज, क्या हुआ? आप बहुत परिशान भी लग रहे हैं हाँ, बहन बहन? बहन भानुमति की याद आ रही थी हमें उनके चले जाने से महल सुना सुना लगने लगा है कुछ दिन और रुख जाना चेथा उन्हें सत्य कह रहे हैं महराज परन तु क्या करे? सुगंदा देवी की वज़े से उन्हें विजय नगर से शेगर प्रिस्तान करना पड़ा उन्हें भैता कि कहीं सुगंदा देवी किसी और पराय पुरुष के प्रतियाकर्शित न हो जाए महराज हमें भी खेद है हमें उन्हें कुछ समय और यहां व्यतीत करने का आगरे करना चाहिए था परन तो अब क्या कर सकते हैं? अब तो वो यहां से जा चुकी है भैन भानुमती वो तो यहां से जा चुकी है महराज जा नहीं आ चुकी है हां हां भैन भानुमती क्रिशन भैन भानुमती क्रिशन इतने वर्शुम inhib पस्चार भेट वी थी अब भी तो तुम्हें देखकर मन भी नहीं भरा था ऐसे कैसे चले जाते इसलिए हम सुयम को वापस आने से रोक नहीं पाए अध्वर्द मिरने लिया हम अध्यन्द प्रसंदा है सुगंदा देवी नहीं क्या सौगन सौगन काने के क्या वशक्ता क्रिष्णा हमें ग्यात है तुम्हारे पीट पिषे तुम्हारी रानिया क्या कर रही थी मगर तुम्हीं इस बात से अनभिग्या हो हम कुछ समझे नहीं बो माहराज के रहे हैं कि कुछ सम सुगंदा देवी नहीं आई हाँ हाँ चिल्ला क्यों रही हो हम सुन सकते हैं उसे हमने हमारे राजे में वापस भेज दिया है क्रिष्णा हमें तनिक विश्राम की आवश्यक्ता है लेकर नहीं आई क्या का आप ने महराज वो कालने की चिस पार बहनने भूक लगिये भोजन लाइए हमारे भोजन महराज हम अभी बर्गत के पत्तों का चूर्मा बना कर लाते हैं अम्मा अम्मा ओ मेश्री सुनो क्या तुम्हे कोई ऐसा व्यक्ती ग्यात है जो मेरी समान हो चतुराई में, बुद्धी मता में, गुनों में बुद्धी मता में, गुणों में पेटा, तुछतुर है, बुद्धी मान है, गुणी है ऐसा तुझे किस का देने का है असो मत, उपास मत करो महराज का आदेश है अम्मा, मुझे को ऐसा व्यक्ती ढूण कर महराज के दुखद भाता, महराज नारायन कृष्ट को प्रदान करना है अन्यता महराज, मुझे महराज नारायन कृष्ट को साब देंगे ये लो, ए-ए-ए, क्या कर रही हो अमा, मेरा कोई दुख दो बहता है, क्या? अर्थात, बाले काल में मेरे अतृत किसी और ने तुम्हारा दुख सीवन किया था, क्या? यह, क्या कहा? कुँच नहीं, कुँच नहीं, कुँच नहीं देखिव़िया हम अपने दर्बार की समस्या घर मतलाए कीजिए बैसे घर में समस्या क्या कम होथी है अब शारदा को ही ले लो क्या हुआ शारदा को ठीक आप हमें एक बात बताईए जब सीता मा लंका से वापस लोटी थी तब उन्होंने अगनी परिक्षा क्यों देती अगनी परिक्षा? वो तो पवित्रता की परिक्षा थी भगवान राम मर्यादा पुरुष उत्तम थी इसलिए ना चाहते वे भी उन्हें सीता मैया की परिक्षा लेनी पड़ी थी हर बार अपने चरित की परिक्षा एक स्त्री को ही देनी होती है परंतो इस बार अपने चरिप की परिक्षा एक पुरुष देगा और वो पुरुष होंगे, आप मैं? क्यों? क्योंकि क्योंकि आप इतने दिवस एक पराइस्त्री के सानित्य में थे अरे तो मैं अकेला कौन सा रहा था? तुम सब भी तो रहे थे ना? क्या, क्या तुम भी रही थी? उससे कोई अंतर नहीं पड़ता आप एक पराइस्त्री के सानित्य में रहे थे और इसे कारण वर आपको अगनी परिक्षा देनी होगी अरे, परंतु सादा? और जब तक आप अपनी पवितरता था थाबित नहीं कर देते यदि आपका हाथ जना नहीं तो आप परिक्षा में सफल, अठवा, विफल ना, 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 तुम क्या, ना, ना, रिक्षार रुके अरे, ये क्या बोल रही है? तुम तो कितनी बोली हो ना? ये क्या है? जलता हुआ कोईला, उठा लो ये लाल कोईला अपनी हतेली पे उठा लो, यदि आपकी हतेली जली नहीं तो आप परिक्षा में सफल जल जाएगा चला सकते, हाँ, चला सकते, चल भी सकते अरे क्या चला सकते, तुम क्या नहे नहे उपाई दे रही हो इसको आपके नाटक ने मुझे कितना रुलाया है, आपको कुछ तो प्राश्चित करना ही होगा परिक्षा में तुम से एक शमा मांगता हूँ, जिक शमा कर दो हमें आपके कोई शमा नहीं चाहिए अरे सुनो तो शार्दा क्या कह रही है ये ये परी है, परी तो कहीं की नहीं है मैं परी हूँ, वाह आपके नाटक ने मुझे कितना रुलाया है आपको कुछ तो प्राश्चित करना ही होगा एक तरफ शार्दा की हट और दूसरी तरफ महाराज की आग्या अब ना जाने आगे कौन कौन सी नहीं समस्याएं आएंगी प्राश्चित करना ही